हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं Butter Chicken. मैं शेयर करूँगी बहुत आसान रेसिपी जिसके लिए हमें चाहिए वन के जी बोनलेस चिकन, दो टमाटर, दो प्याज, लहसुन, पुदीना, काजू, कोतमीर, हरी मिर्च और कुकिंग क्रीम। तो पहले शुरुआत होगी मैरिनेशन से। मैं चिकन में मैंने डाला है एक चम्मच अदरक लहसुन, हाफ चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच नमक। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मैं रख दूँगी minimum time half an hour marination के लिए। और दूसरी तरफ मैं लूँगी पैन, इसमें बटर मेल्ट कर लूँगी और चिकन के पीसेस मैं इसमें डालूँगी। फ्राई कर लेंगे हम इसे, हमें इसके ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अगर ज़्यादा फ्राई करेंगे तो हमारा ये जो गोश्त है बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। अगर आपको चिकन सॉफ्ट चाहिए तो आप इसे थ्री मिनट्स के लिए ही कुक करेंगे। इसे मैं ओकेजनली फ्लिप भी कर लूँगी। चिकन टेंडर हो चुका है, मैं ट्रांसफ़र कर लिया है बोल में और उसी पैन में मैं बटर डालूँगी और उसमें डालूँगी लहसुन। लहसुन फ्राई होते ही प्याज, प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज का थोड़ा कलर चेंज होते ही मैं अब डालूँगी इसमें हरी मिर्च, टमाटर, इसको अच्छे से भून लेंगे। मैंने इसमें डाला है बीस काजू और हरा मसाला सारा डाल दिया है। इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसको सॉफ्ट होने के लिए वेट करना है हमें। जैसे ही सॉफ्ट होती है मैं इसे ट्रांसफ़र करूँगी ग्राइंडिंग जार में एंड then इसको पीस लेंगे। हमें इस पेस्ट बनाना है इसका। जैसे पेस्ट बनते ही मैं इसको वही पैन में इसे छान लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये वन पॉट डिश है, ये आप एक ही पैन में आप इसको बना सकते हैं। अगर आपको स्मूथ ग्रेवी इसकी चाहिए तो हमें छानना इसको ज़रूरी है। अब इसमें डालूँगी मैं लाल मिर्च, हाफ चम्मच गरम मसाला powder, eight drops of red colour, एक चम्मच विनेगर, बटर। आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ ग्रेवी बन रही है। आपको कलर पके बाद ही आपको समझ में आएगा। बटर मैंने और डाल दिया है, इसमें अच्छे से इस्तेमाल करना है बटर। और मैंने डाला है इसमें केचप और देन चिकन।
मैंने डाला है कुकिंग क्रीम हाफ़ कप। इसको हम थोड़ी देर पकने छोड़ देंगे। और सबसे आखिरी चीज़ हम डालेंगे कसूरी मेथी। वो भी मैंने डाल दिया है। लास्ट में डालेंगे बटर और इसे ढक कर थोड़ी देर पका लेंगे। बहुत आसान तरीके से बन जाता है Butter Chicken.